भाई आज तो इस कहावत पे विश्वास होने लग गया है कि भाई देर हो जो भी हो, देर हो सवेर हो जो भी हो, लेकिन सही चीज़ें सामने आती है। मुझे सही से वो लाइन याद नहीं आ रही है, अगर आपको समझ में आ रहा हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ प्लीज़ यार कमेंट सेक्शन पे जा कर के लिखो। और वीडियो आप लोग एंड तक देखना, azmat भाई के लिए एक अच्छी न्यूज़ है, तो आप लोग वीडियो एंड तक देखना। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ कर लेना। आप लोग वीडियोस देखते हो, लाइक करते हो, कमेंट करते हो, लेकिन ना सब्सक्राइब नहीं करते, प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लो। तो चलो आता हूँ मेन मुद्दे पे कि azmat hussain azmat hussain के वापस आने के चांसेस है indian idol में। indian idol वालों के ऊपर में शायद कहीं ना कहीं से प्रेशर बन गया है कि भाई azmat hussain जैसे ही बाहर गया ना, azmat hussain जैसे एलिमिनेट हुआ, तो भाई इंडियन indian idol वालों की टी आर पी गिरने शुरू होने वाले हैं। हाँ, अंदर से न्यूज़ ऐसी चल रही है कि अब शायद indian idol के अंदर में वो टी आर पी नहीं आएगी, लेकिन बहुत जल्द azmat hussain azmat hussain come back करेंगे। दोस्तों आप देख रहे हैं एड इन्फो टीवी, मैं हूं mr zero. तो चलो यार आज मैं डिटेल में बताता हूं कि ये मेन न्यूज़ है क्या। azmat hussain को लास्ट वीक यानी शादी स्पेशल के टाइम पे जो है उनको वहाँ से एलिमिनेट कर दिया गया था। बॉटम थ्री के बदले बॉटम टू रखा गया था, समझ रहे हो। पहले बॉटम थ्री रखा जाता था, लेकिन खास करके निकालने के लिए वहाँ पे बॉटम टू रखा गया ताकि सनी हिंदुस्तानी और azmat hussain के बीच में बाय डिफ़ॉल्ट azmat hussain को ही बाहर किया जा सके और ये बोला जा सके सबसे ज़्यादा वोट जो है सनी हिंदुस्तानी को मिला है और इनको कम मिला है बोल करके। लेकिन जहाँ तक कि मैं सोशल मीडिया को फॉलो कर रहा हूँ, ट्विटर हो, एफ बी हो या फिर इंस्टाग्राम हो, हर जगह पे यही चल रहा है कि azmat hussain को एक एक लोग पाँच सौ हज़ार वोट्स दे रहे हैं। जी हाँ, जैसे आप लोग वोट करते हो वैसे ही सारे लोग वोट कर रहे हैं, दबा के वोट कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कैसे उनको एलिमिनेट कर दिया गया है। काफ़ी सारे लोगों का जो है यहाँ पे कहना है कि यहाँ पे चोरी हुई है, जजेस ने जो है पॉलिटिक्स खेला है, सनी हिंदुस्तानी को ग्लोरीफाई करने के लिए जो है ये सारी चीज़ की है। मैंने भी अपने वीडियो में ये चीज़ कहा है जो कि मैंने भी फील किया है। अब बात आती है कि ऐसा क्या हुआ है जिसके वजह से azmat hussain को वापस लाना पड़ेगा। भाई azmat भाई साहब जब वहाँ से निकले ना तो उनकी एक बहुत बड़ी बहादुरी ही मानी जाएगी और बहुत बड़ा वॉरियर ही माना जाएगा कि जब वो वहाँ से निकले, indian idol से जब बाहर निकले, उनसे जब इंटरव्यू लिया गया तो उनका एक ही कहना था कि indian idol ने मुझे यहाँ तक का मौका दिया, मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं रुकूंगा नहीं, मैं पूरी कोशिश करूँगा, मेहनत करूँगा और अपने आप को जो है वहाँ तक लेकर जाऊंगा जो लोग मुझे देखना चाहते हैं, और मैं वही azmat बनकर वापस आऊँगा जिस तरह से उन्होंने एज अ विनर मुझे देखा था दूसरे किसी शो में। तो भाई ये बहुत बड़ी बात है, azmat hussain मच्योर हो चुके हैं, वो भले से सिर्फ अठारह साल के क्यों ना हो, लेकिन उन्होंने अपनी मैच्योरिटी इस एज में दिखा दी है। और उन्होंने ये कहा है कि विशाल सर ने मुझे बहुत सपोर्ट किया था, विशाल सर ने भी मुझे इस शो में टिकने के लिए बहुत सारे इंकरेजमेंट किया था कि भाई तुमको इस शो में टिक के रहना है, and that was a awesome thing. Azmat Hussain से ये उम्मीद नहीं कर पा रहा था, मुझे लगा था कि इस एज में जो है शायद वो बहुत ही अलग तरह से रिएक्ट करेंगे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया।
अपने इंटरव्यू में यही सब कहा। अब बात आती है कि इंडियन आइडल वालों को क्या पड़ी है बॉस वापस लाने की। देखो मेरे हिसाब से जैसे मैं सोचता हूँ, निकालना भी एक टी आर पी का ही हिस्सा था ताकि टी आर पी बढ़ेगी, सोशल मीडिया में ज़्यादा से ज़्यादा बात की जाएगी। और अभी जो है इंडियन आइडल के शोज़ में जितने भी लोग हैं और शो के शोज़ के जो मेकर हैं उनके ऊपर में एक प्रेशर तो बन रहा है फैंस की तरफ से कि बॉस ये चीज़ गलत हुआ है। और प्लीज़ यार अगर आप लोग azmat hussain को वापस लाना चाहते हो, वापस अगर चाहते हो इंडियन आइडल के शो पे वापस से उनके शो वापस से उनके गाने को एंजॉय करना चाहते हो इस शो के अंदर में, तो प्लीज़ यार प्लीज़ जा करके ज़्यादा से ज़्यादा वोट करो, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करो। आप जहाँ पे भी एक्टिव हो, अभी इस वीडियो में आप करने वाले हो यहाँ पे भी करो। इसके अलावा इसके अलावा और भी फेसबुक हो गया और भी सारे जगह हो गए, वहाँ पे जा करके लिखो, अपनी बात को सामने रखो। And thanks to all of you कि आप लोग जब भी कमेंट करते हो, मैंने देखा है एक एक लोग बारह बारह पंद्रह पंद्रह कमेंट कर रहे होते हैं कि मतलब एक बार लिख करके दिल नहीं भरता है, फिर लिखते फिर लिखते फिर लिखते, ऐसे करके दस से बारह कमेंट्स लिखते हैं। And that's hats off to you. जिस तरह से मैं मेहनत कर रहा हूँ उससे कहीं ज़्यादा मेहनत आप लोग कर रहे हो इस वीडियो को सपोर्ट करके, और यहाँ पे आप कमेंट करते हो, इतना इतना ज़्यादा प्यार करते हो इस वीडियो को। I am glad कि आप लोग इतना सपोर्ट कर रहे हो azmat भाई को। It's a huge thing. और मेरा यही कहना, प्लीज़ यार जा करके इस तरह का प्रेशर बनाओ कि भाई उनको शो में वापस लाया जा सके। वैसे भी एलिमिनेट होने के बाद से जो है अभी एक न्यूज़ चल रही है कि दो जन को है वाइल्ड कार्ड एंट्री में लाने वाले हैं। दो जन में से कौन आने वाले हैं वो देखने वाली बात है। वैसे जितने भी लोग एलिमिनेट हुए उनसे सबसे ज़्यादा चांसेस वापस आने की किसकी है, शुभदीप दास और azmat hussain. मेरे हिसाब से azmat hussain को ही सेलेक्ट करके अंदर लेने वाले हैं and that will be a great news. अब हाँ, कुछ लोगों ने लास्ट वीडियो में जा कर के लिखा था कि भाई ये लोग अगर वापस ले भी लेंगे ना वाइल्ड कार्ड एंट्री पे, पहले तो कहा कि वाइल्ड कार्ड एंट्री नहीं होता है, पर अगर वाइल्ड कार्ड एंट्री लाए इस शो के अंदर में और वहाँ पे अगर azmat hussain को लाया गया तो फिर से ये लोग टॉप थ्री तक लेकर जाएंगे, लेकिन विनर नहीं बनाएंगे। मेरे भी अंदर से यही चीज़ निकल कर आ रही है क्योंकि ये लोग सिर्फ टी आर पी के भूखे हैं और ये चीज़ कर रहे हैं, और उनको हमेशा इसीलिए शो के आखिर में गवाते हैं ताकि वहाँ तक लोग जो है खींच करके देख लें। भाई बहुत ही अलग हो गए हैं इंडियन आइडल वाले और बहुत ही अलग तरह से उनकी माइंड चल रही है। अभी तो ऐसा लगता है कि पैसा ही सब कुछ हो चुका है और किसी की कला मतलब कोई कदर नहीं रखते। I am very sorry for this, I am very sorry to saying this. तो प्लीज़ यार आपको क्या लगता है कमेंट्स में जा कर के बताओ। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, आप लोगों को आने वाले टाइम पे और भी जो है अपडेट्स मिलते रहेंगे। हर छोटी खबर azmat भाई के बारे में मैं मिले करके आऊँगा और आपको पता चलेगा कि आने वाले टाइम पे वो क्या करने वाले हैं। तो till then stay tune, bell का बटन दबा लो। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, tata, bye bye, sayonara and hasta la vista.